गुड मॉर्निंग क्लास पिछले वीडियो में हमने स्टार्ट किया था न्यू टॉपिक पैटर्न जिसमें मैंने आपको बताया था कि pattern is a set of object किसी भी फिगर को, किसी भी डिज़ाइन को, किसी भी शेप को हम बार बार जो रिपीट करते हैं अगेन एंड अगेन उसी को हम पैटर्न कहते हैं। और पैटर्न हर जगह है पैटर्न एवरीवेयर फ्रूट्स में कार्पेट में हैंड प्रिंट्स में प्लांट्स में एनिमल्स में पैटर्न is everywhere तो पैटर्न नंबर्स में भी है, पैटर्न अल्फ़ाबेट्स में भी है। तो यहाँ पे बात हो रही है नंबर पैटर्न्स की। आपकी बुक में कुछ एग्जांपल्स हैं, उसे देखते हैं, उसके बाद आपकी एक्सरसाइज को देखेंगे। ध्यान से देखिए, look at the following pattern. Two balls, four balls, six balls, eight balls. तो अगर हम इस पैटर्न को ध्यान से देखें तो कौन सा टेबल चल रहा है? Two plus two four, four plus two six, six plus two eight. Next क्या, कितनी बॉल्स आनी चाहिए? एट प्लस टू टेन, उसके बाद टेन प्लस टू ट्वेल्व। तो यानी ये टू का टेबल चल रहा है, यानी नेक्स्ट एडेड टू, या अगर हम ये कह दें इंक्रीजिंग पैटर्न है, टू का table two four six eight, plus two plus two करते जाएंगे और ये हमारी इंक्रीजिंग हो रही है पैटर्न की। Numbers are increasing in the pattern is a growing pattern. इसे हम ग्रोइंग पैटर्न भी करते हैं, यानी बढ़ रहा है पैटर्न। ओके, नेक्स्ट समटाइम जो पैटर्न है वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में भी होते हैं, यानी प्लस की जगह माइनस हो रहे हैं। यहाँ पे जैसे देखिए कि यहाँ पे फिफ्टीन फ्लावर्स हैं प्लांट में। कितने फ्लावर्स हैं? एक लेडी जो है एवरी डे उसमें से थ्री फ्लावर्स प्लक कर लेती है, तो माइनस होगा या प्लस? ऑब्वियसली माइनस होगा। फर्स्ट डे उसमें फिफ्टीन थे, उसमें से उसने थ्री माइनस किए तो कितने बचे? ट्वेल्व। अब ट्वेल्व में से थ्री माइनस करेंगे तो क्या बचेगा? नाइन। नाइन में से थ्री करेंगे तो सिक्स, सिक्स में से थ्री करेंगे तो क्या बचेगा? थ्री। लास्ट डे जब वो थ्री माइनस कर लेगी तो वहाँ पे क्या फ्लावर में क्या रह जाएंगे? प्लांट में जीरो, यानी डिक्रीजिंग ऑर्डर में जा रहा है। इसको हम कहते हैं the rule of pattern is go from one number to another, यानी माइनस थ्री हो रहा है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में पैटर्न जा रहा है। Sometime the numbers grow rapidly, यानी ध्यान से देखिए वो मल्टीपल काउंटिंग्स होती है। जैसे यहाँ पे one, one plus one, two carrots, then four, then eight. यहाँ पे ना तो इंक्रीज हो रहा है ना डिक्रीज हो रहा है, ना टू का टेबल चल रहा है ना थ्री का। अगर हम इस पैटर्न को ध्यान से देखें तो वन, वन को टू से मल्टीप्लाई किया तो टू, टू को टू से मल्टीप्लाई किया तो फोर, फोर को टू से मल्टीप्लाई किया तो एट। अब जब हम एट को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो नेक्स्ट जो कैरेट्स आएंगी वो सिक्सटीन, और जब हम सिक्सटीन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो नेक्स्ट हो जाएंगी थर्टी टू।
यानी यहाँ पे जो है मल्टीप्लाई बाई टू, ऐड नहीं हो रहा, क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई बाई टू। इस तरह से जो पैटर्न्स है वो नंबर्स में इंक्रीजिंग ऑर्डर में, डिक्रीजिंग ऑर्डर में, मल्टीपल्स में, प्लस या माइनस में होता है। ओके, पैटर्न हर जगह। चलिए अब आपकी एक्सरसाइज को देखते हैं। Exercise self practice thirteen B, यहाँ पे देखेंगे। Observe the following pattern and write the rules using numbers. पहले वाले में टू पेंसिल्स, देन दूसरे में फोर पेंसिल्स, देन नेक्स्ट देख रहे हैं one two three four five six seven eight pencil. यहाँ पे हम कौन सा हो रहा है, ऐड का या मल्टीप्लाई का? तो देखिए टू को टू से मल्टीप्लाई किया तो टू टू ज़ा फोर, फोर को टू से मल्टीप्लाई किया तो एट। अब नेक्स्ट जो हमारा आएगा एट को टू से करेंगे तो सिक्सटीन। तो यहाँ पे रूल है multiply by two, multiply by two. Okay, next यहाँ देखते हैं सॉफ्टी है one two three four five six seven eight, then one two three four five six seven, एक कम हो गई है, one two three four five six, यानी माइनस वन। एट में से माइनस वन हुआ तो सेवन, सेवन में से माइनस वन हुआ तो सिक्स, यानी माइनस वन। यहाँ पे क्या हो रहा है, रूल जो है डिक्रीजिंग ऑर्डर का है, minus one, decreasing by one. Okay, इसी तरह से और भी बहुत सारे रूल पैटर्न्स में होते हैं। अभी आप क्लास टू के स्टूडेंट हैं तो बहुत कम है, जैसे जैसे क्लास आगे बढ़ती है वैसे वैसे ही पैटर्न्स में और रूल्स आते जाते हैं। चलिए अब नेक्स्ट एक्सरसाइज क्वेश्चन देख लेते हैं। Write the next two terms in each pattern. यहाँ बना हुआ है, इसमें देखते हैं कौन सा है। तो यहाँ पे देखिए जीरो थ्री सिक्स नाइन। तो अगर हम ध्यान से देखें तो क्या हो रहा है, zero plus three three, three plus three six, six plus three nine, plus three हो रहा है तो nine plus three twelve, twelve plus three fifteen हो गया। देन यहाँ देखिए थ्री एट, थ्री से एट बड़ा है, एट में से थ्री माइनस करो तो कितना आया, प्लस फाइव हुआ, eight plus five thirteen, thirteen plus five eighteen, तो eighteen plus five twenty three, twenty three plus five twenty eight, यानी यहाँ प्लस फाइव हो रहा है। Next one zero ten, twelve, fourteen, sixteen, ten plus two twelve, twelve plus two fourteen, fourteen plus two sixteen, तो next sixteen plus two eighteen, eighteen plus two ट्वेंटी, यहाँ पे क्या हो रहा है? Plus two. Next one seven seventeen, two seven twenty seven, तो ट्वेंटी सेवन में से सेवनटीन माइनस करो टेन, यानी प्लस टेन हुआ। Twenty seven plus ten thirty seven, thirty seven plus ten forty seven plus ten forty seven plus ten sixty seven. Easy. आप ध्यान से देखेंगे तो आपको खुद ब खुद आंसर्स समझ आने लगेंगे। One hundred, two hundred, three hundred, hundred plus हो रहा है तो next four hundred, next five hundred. यहाँ देखिए one eight eighteen, one seven seventeen, backward counting यानी minus one, one six sixteen, one five fifteen, one four fourteen, one three thirteen. Okay, write the missing number in the following pattern. Missing number खोजना यानी ten sixteen twenty two, ten sixteen यानी प्लस सिक्स है तो यहाँ पे होगा ten plus three thirteen, thirteen plus three sixteen, sixteen plus three nineteen, twenty four thirty four, thirty four में से ट्वेंटी फोर को किया तो क्या आया? Plus ten, forty four. Next होगा fifty four, sixty four, one one eleven, two two twenty two, three three thirty three, next होगा four four forty four, five five fifty five. यहाँ देखिए twenty missing number, thirty, thirty five, तो थर्टी फाइव में से थर्टी गया फाइव, यानी ये फाइव माइनस हो रहा, तो थर्टी में से फाइव ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी में से five one five fifteen, thirty five में plus five four zero forty. Last, I am the seventh number in the sequence. मैं सेवन नंबर पर हूँ। यह नंबर कौन सा? One two three four five six seven, ऐसे डॉट्स बना लेते हैं। देख रहे हैं four eight twelve sixteen, four का टेबल है। फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फोर जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फाइव जा ट्वेंटी, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट। तो सेवन नंबर पे कौन सा नंबर आएगा? Two eight twenty eight. Hope आपको पैटर्न समझ में आ गया होगा। आप अपनी एक्सरसाइज अच्छे से कर लेंगे और चैप्टर टेस्ट भी। Thank you.